भाई साहब मैंने कहा था ना जब tiger मैदान में आएगा तो pathaan और कबीर सब पीछे रह जाएंगे। फाइनली Tiger 3 Movie देख ली और भाई जो एक्सपीरियंस था मैं बता नहीं सकता अपने शब्दों में, चाहे फिर वो एक्टिंग हो या फिर वो एक्शन हो, सब अप टू the mark था। movie ज्यादा हैवी स्टोरी लेके नहीं चलती अपने साथ, थोड़ा बहुत तुम्हें बोर करा सकती है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ एक्शन तुम भाई बिल्कुल जुड़े रहोगे movie के साथ। movie के अंदर हमें स्पाई टाइमलाइन की थोड़ी पीछे की स्टोरी भी दिखाई जाती है ताकि हम उस चीज को कनेक्ट कर सकें। इस movie के विलन की स्टोरी बैक टाइमलाइन में दिखाई जाती है जोया के साथ, जिस चीज से ऑडियंस कनेक्ट कर पाती है इमोशनली। इस movie में हमें पता लगा कि जोया आईएसआई की एजेंट कैसे बनी थी और वो कैसे सलमान से पहले ही मिल चुकी थी। अगर मैं स्टोरी की बात करूं तो इसमें नॉर्मल सी स्टोरी थी इंडिया और पाकिस्तान के ऊपर ही। स्टार्टिंग में ही भाईजान ने अपने एक्शन के थ्रू मजा डाल दिया movie के अंदर, जहां वो अपने पुराने दोस्त को बचा के लाते हैं और उससे पता भी करते हैं कि इंडिया के अंदर क्या चल रहा है और कौन खुफिया एजेंट बैठे हुए हैं, जिसमें उनका दोस्त मरते मरते बता ही जाता है कि जोया भाभी भाई धोखेबाज निकली। यहाँ पे tiger के साथ ऑडियंस को भी धक्का लगाता है ये सुन के, लेकिन धीरे धीरे करके हमें पता लग जाता है ये सब इस movie के विलन का काम है, मतलब आतिश का। आतिश के दबाव में आकर अपना सलमान भी थोड़ा गद्दार बनने की कोशिश करता है, इसलिए tiger पेन बनाता है, आतिश के हिसाब से चलता है। इसी सब के बीच जो एक्शन दिखता है वो एक नेक्स्ट लेवल चीज होती है। उस चीज का एक्सपीरियंस, उस चीज का मजा बस तुम हॉल के अंदर ही देख सकते हो। अगर इस movie के कैमियो की बात करें तो तुम गैस कर सकते हो पहले से ही कि इस movie में कौन आने वाला है। अगर तुम ऑलरेडी गैस कर चुके हो तो कमेंट में जरूर बताना। सारी स्टोरी इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के अंदर ही घूमती रहती है और उसी में हमें कई सारा एक्शन देखने को मिलता है। वैसे मैं सही बताऊं तो ये पूरी movie एक्शन के ऊपर है। अगर तुम एक्शन एंथुसियास्ट पर्सन हो तो इस movie को आराम से देख सकते हो। अगर तुम्हें स्टोरी से प्यार है तो तुम थोड़े से बोर हो जाओगे इस movie के लिए। अगर इस movie के कैरेक्टर्स की बात करें तो जोया मतलब कटरीना ने अच्छा रोल निभाया था, वहीं सलमान ने भाई एक नेक्स्ट लेवल एक्टिंग करी थी बहुत सीरियस पने में। वहीं शाहरुख खान आके थोड़ा मजा भी डालते हैं, थोड़ा मजाक भी करते हैं, जो कि तुम्हें बहुत पसंद आने वाला है। इसके बाद भाई जो इस movie का विलन है आतिश, मतलब Emraan Hashmi, भाई उस बंदे की एक्टिंग के लिए मैं उसे पप्पी दे दूं। अब तक तुमने उसे ऐसे ही देखा होगा, लेकिन जब उस पर हैवी डायलॉग्स डाले जाते थे वो इतना खास नहीं लगता था, लेकिन भाई इस movie में जब उसने हैवी हैवी डायलॉग्स बोले ना भाई, वो फील होते हैं लिटरली। इसके बाद हमें कुछ पुराने कैरेक्टर्स भी दिखाए जाते हैं movie को और ज्यादा कनेक्ट करने के लिए अपनी पिछली मूवीज के साथ। अगर मैं स्पाई यूनिवर्स की टाइमलाइन की बात करूं तो इन्होंने बहुत ही परफेक्टली बैलेंस करके रखा है अपनी पुरानी, अब और आगे के लिए। अगर लास्टली मैं तुम्हें बताऊं तो ये movie पूरी की पूरी एक्शन पैक्ड है, मतलब इस movie में इतना एक्शन है कि तुम भाई। इसके बाद movie में एक पोस्ट क्रेडिट सीन में, जिसे मैं मिड क्रेडिट कहना चाहूंगा क्योंकि पोस्ट क्रेडिट सीन अलग होता है movie बिल्कुल खत्म होने के बाद, लेकिन इसमें एक मिड क्रेडिट सीन है जो कि अगेन भाई गूजबम्स दे देता है सच्ची में। सच बताऊं तो पूरी movie की हाइप कोई और ही ले गया। और हाँ, तुम गैस कर सकते हो कौन, इस पूरे स्पाई यूनिवर्स का सबसे मेन रोल वाला कैरेक्टर। तो हाँ, हमें वो भी देखने को मिलेगा इसके मिड क्रेडिट सीन में, तो इसलिए movie को पूरा देख के जाना लास्ट तक, जो कि तुम्हें देखने को मिलेगा उस लास्ट वाले सॉन्ग के बाद जो है लेके प्रभु का नाम। अगर इसके पोस्ट क्रेडिट सीन की बात करें तो भाई एक अलग ही नेक्स्ट लेवल की चीज की जा रही है आगे के लिए, जहां हमें पता लगता है कि अपने जो पुराने हीरो हैं वो मिशन कर करके थोड़े से बोर हो गए या फिर कहें वो मिशन कर करके इतने इन्वॉल्व हो गए वो वही विलन बनने जा रहे हैं। मैं तुम्हें फालतू के स्पॉयलर्स नहीं दूंगा, लेकिन भाई एंडिंग जरूर देख के जाना, सच बता रहा हूं मजा आ जाएगा। क्योंकि जब मैं देख रहा था तो काफी लोग हॉल को खाली कर चुके थे, मैं उन पे तरस खा रहा था। वेल Tiger 3 की हिडन डिटेल्स और थ्योरीज आने वाली हैं, तो कनेक्टेड रहना मेरे साथ। अगर तुम सलमान फैन हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर देना और कमेंट में जरूर बताना कि ये movie कितना कलेक्शन करके जाएगी ओवरऑल। बाकी मुझे हिडन डिटेल्स और थ्योरीज के साथ कैच करना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना ताकि सारी वीडियोस तुम देख सको आराम से। वैसे मैंने और भी ट्रेलर्स और मूवीज के ऊपर हिडन डिटेल्स डाल रखी हैं जिन्हें तुम मेरे चैनल पर देख सकते हो या फिर इस स्क्रीन पर जो वीडियोस दिख रही हैं तुम उन्हें चेकआउट कर सकते हो। तब तक के लिए मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। Tata bye bye.